Hello everyone, I am MK and you are watching Tech Office और इस वीडियो में आपसे के लिए एक common problem का solution लेके आया हूँ वो है हमारे OTA update से रिगार्डिग बहुत सारे users हमेशा complain करते हैं कि भाई मेरा update सो हुआ था बट मैं जब morning में चिक कर रहा हूँ या फिर बाद में चिक कर रहा हूँ करने आते हैं तो उन्हें old build का ही update नजराता है जबकि latest आया हुआ होता है जैसे कि आप यहाँ पर same देख सकते हो मैं अभी जो काफी old build पर हूँ काफी time से update नहीं किया था तो जब update करने आया हूँ तो यहाँ पर दिखाए देरा है 11.0.6 बट latest update MIUI 12 का आ चुका है एक इन दोनों में से कोई सावी problem अगर आप face कर रहे हो तो वीडियो को खुड़ा एंटक watch करते रहे ताकि मैं आपको बता सकते कि आप किस तरीकी से without किसी data loss के without bootloader unlocking के बिल्कुल इन latest updated version को update कर सकते हो अपने Redmi, MI, Apple के किसी भी device के अंदर है सबसे पहले आपको अपने setting को open करना है about के page पे जाना है और अपने update को चेक करना है कि कौन सा update सो हो रहा है अगर आप latest वाले build पे हो आप मिस कर चुके हो जो नया update आया है वो आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो आपको ज़्यादा कुछ नहीं करने की जुरूत है अगर आप काफे ज़्यादा old build पे हो और latest build पे जाना चाहते हो लेकिन आपको थोबुत old build का ही update दिखाई देला है जैसा कि मेरा है तो भी आपको same follow करना है step सबसे पहला आपको अपने update को open करना है open करने के बाद यहाँ पे जोभी logo है आपका MIY10 हो यापकी MIY11 हो उसके उपर आपको tap करना है 6-7 time जैसे ही आप tap करोगे आपको लिखावाएगा additional update features are on इसे on कर देने के बाद आपको जोभी device है न उसका UT update जो की बिल्कुली latest है MIY11 के latest server से आपको download कर लेना है कहीं और से download नहीं करना है latest server से क्योंकि आप other third party way से download करते हो तो सायद वो काम नहीं करेगा तो साथ से latest download करके आपको internal में रख लेना है जैसे कि मैंने अभी फिलाल है जो रख रखा है तो मेरे पास है Redmi का K20 Pro इसलिए मैं K20 Pro का ही file download कर रखा हूँ आपको पास कोई other है तो आप उसका file download कर लेना आप देख से तो यहाँ पर latest है MIY12 का 12.0.1 तो download करने के बाद आपको फिर से अपने अपडेटर पे आना है इस ट्रिपल नाइन पर क्लिक करना है और यहाँ पर कई सारे option दिखाए देंगे जिसमें से common option होगा Choose Update Package जो कि हर एक device के अंदर आपको नजर आएगा इस पर select कर लेना है और जो भी file आपने download करके रखा है उससे select करना है और ओके पर क्लिक कर देना है आपको Wi-Fi या इंट्रेक्शन on रखना है आपके फोन के अंदर ताकि यह server से read कर सके कि आप जो फाइल यूज कर रहे हो वो latest है या नहीं या फिए available है या फिए नहीं क्योंकि old होगा तो काम नहीं करेगा बिल्कुल ही latest है जो यहाँ पर काम करेगा अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि आ गया यह device will be reboot automatic to update to let me UI version जो कि यहाँ पर code name और बागे model name अगरा show कर रहा है जो भी यह build number हो कर रहा है ठीक है तब ऐसे show करेगा आपको reboot पर tap करना है reboot पर tap करने के बाद यह file को decode करेगा decrypting करेगा और decrypt करने के बाद आपका phone ने जो auto reboot हो जाएगा और reboot होने के बाद आपका phone करेगा 10 second या 15 second तक का process complete करेगा update package का उसके बिच में आपको phone को on नहीं करना है नहीं कुछ करना है और आपके battery जो 30% से upper होनी चाहिए अदरवाज यह काम नहीं करेगा तो यहां पर update से तो यह off हो चुका है और update का schedule है या session है जो भी आपको look दिखाई दे रहा है वो शुरू हो जाएगा तो आपको फ़ाता हुए है यहां पर देख से तो कि मेरा phone on हो चुका है करेकर यहां पर 10 minute का time लगा है अब on करने के बाद जो भी latest build है उसका आपको logo वगरा सो करेगा उसका आपको setup complete करना होगा अगर आप one perform से second perform पर switch कर देए तो कुछ इस तरह का आपको दिखाई देगा उसके बाद है जो हम skip कर देते हैं update now पर click कर देते हैं और आप देख से तो कि मेरा phone जो कि MIUI 11 के old build पर run कर रहा है जिस पर एक और update दिखाई दे रहा था यह update कर सकते हो अगर आपने update को miss कर दिया है या फिर काफे जड़ा old update ही आपको so कर रहा है तो I hope so guys कि आपको complete detail मिल गया है कि कैसे OTA update करना है जो आप miss कर चुके हो तो आज के वीडियो पसंदा है तो एक thumbs up नहीं पसंदा है और थम डाउन और इसी तरह के वीडियो चाहिए तो चैनल को subscribe करना बिलकुरी न भूले मैं मिलता हूँ आपसे next video में बाबाई